हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो बाय DK में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने हम एक वीडियो लेकर आए हैं PFMS PORTAL से संबंधित, क्योंकि PFMS PORTAL पर अब लॉगिन करने का तरीका बदल गया है। अब हमें बार-बार लॉगिन करना नहीं पड़ता है और बार-बार हमें एंटर बटन को दबाना नहीं पड़ेगा और बार-बार हमें नीली पट्टी को कुछ देर तक प्रेस करके रखना नहीं पड़ेगा। अब एक नया तरीका आ गया है PFMS PORTAL पर लॉगिन करने का। चलिए क्या है वो तरीका आपको अभी दिखाते हैं। चलते हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर, यहाँ गूगल को ढूंढ लेते हैं, यहाँ सर्च कर लेते हैं PFMS PORTAL login, ये आसानी से मिल जाता है। यहाँ क्लिक कर लेते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर ऐसे, और देखिए हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ये लॉगिन वाला पेज खुलकर देखो आ जाता है। पहले क्या था, यहाँ कैप्चा नहीं था और कैप्चा को चेंज करने का ऑप्शन भी नहीं था। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ डालेंगे यूज़र नेम, यहाँ डालेंगे पासवर्ड, और ये कैप्चा यहाँ देखो लिखा हुआ है, ये वाला कैप्चा, ये आप यहाँ वर्ड वेरिफिकेशन यहाँ डालेंगे। अब आप इस कैप्चा को चेंज भी कर सकते हैं अगर आपको ये सही ढंग से पढ़ा नहीं जा रहा है, आपको जीरो और ओ में कन्फ्यूज़न है, आपको स्मॉल के और कैपिटल के में कन्फ्यूज़न है, आपको एल में आई में कन्फ्यूज़न है, तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। और इसको चेंज पहले ही कर लें, यूज़र आईडी डालने के बाद इसको चेंज कर लीजिए आप। यहाँ मैं यूज़र आईडी डाल लेता हूँ और आप इसको चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप पासवर्ड, पासवर्ड भरने के बाद चेंज करेंगे इसको तो फिर हमारा पासवर्ड वहाँ से भरा हुआ गायब हो जाता है। मैं दिखाऊं देखो आपको ऐसे, मैंने यहाँ पासवर्ड भर लिया है और मैं इसको बाद में जो है चेंज करना चाहता हूँ, तो फिर हमारा पासवर्ड भी गायब हो जाता है। देखो यहाँ मैंने पासवर्ड यहाँ डाल लिया और मैं इसको चेंज यहाँ से करूँगा। ये जो दो एरो दिखाई दे रहे हैं ना आपको, ये दो एरो विपरीत दिशा में, यहाँ क्लिक करूँगा तो देखो मेरा पासवर्ड भी गायब हो गया, आईडी लिखी हुई है, पासवर्ड गायब हो गया। ठीक है, तो आप इसको पहले ही चेंज कर लें पासवर्ड डालने से पहले। ठीक है, पहले कैप्चा वाली सुविधा नहीं थी, जो हमारा एक अप्रैल से पहले की बात है, लेकिन जैसे एक अप्रैल आया, एक अप्रैल 2023, तो PFMS PORTAL में ये अपडेट कर दिया गया है, क्योंकि बार-बार यहाँ नीली पट्टी पर कुछ देर दबाना पड़ता था, या फिर हमें कीपैड के अपने मोबाइल के एंटर बटन को दबाना पड़ता था, तो बहुत सारी समस्याएं आती थी। अब PFMS PORTAL login पर ये अपडेट आ गया था 1 अप्रैल 2023 में, ठीक है। तब आपको करना क्या है, अपना पासवर्ड यहाँ डाल लेना है। हाँ, अगर आपको ये कैप्चा सही से पढ़ना नहीं आ रहा है या इस कैप्चा को आप सही से नहीं समझ पा रहे हैं तो आप इसको पासवर्ड भरने से पहले ही चेंज कर लें, ठीक है। मैंने दिखाया आपको पासवर्ड डालने के बाद चेंज किया तो पासवर्ड हमारा गायब हो गया। तो यहाँ पासवर्ड डाल लेते हैं। आप देखो मुझसे पढ़ा जा रहा है इसलिए मैं पासवर्ड डाल ले। पासवर्ड आपको सही सही डालना है, इसमें कोई भी गड़बड़ आपको नहीं करनी है। पासवर्ड में जो भी हम कैपिटल है कैपिटल लिखेंगे, जो स्मॉल है स्मॉल लिखेंगे, जो हमारा डिजिट है तो डिजिट लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ नीली पट्टी पे ऐसे टच कर देंगे आप। आप देखो आप पहुँच जाएंगे सीधे हमारे टैब पेज पर। ये हमारे टैब लिखी हुई है। यहाँ आपका स्कूल का नाम आ जाएगा, अप्रूवर का नाम आ जाएगा। इस प्रकार से आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने में आपको कोई दिक्कत अब नहीं आएगी क्योंकि PFMS PORTAL पर लॉगिन करने का तरीका बदल गया है। वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।